हम अंजनी सुत्व जरंग बले के कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं भाईभरत समान जिनहे शिरी राम बोलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम अंजनी सुत्वजरंग बली की कथा सुनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने शिरी राम बोलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान कोतम रिसनी शाप दिया था माता अंजनी को कहने लगेगी तुम को आरी माता बन जाओ बोली अंजनी रिशी वरई मैं ना होने दोगी अपने आप को ही गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुष को देखो ना में होगा ये कैसी जाई गाई शाप तुम्हारा व्यर थी ऐसी अपने आप को एक गुफा में उसनी बंद किया छोटा सा एक छिद्र था बस जिसनी से आये हवा हुआ क्या फिर इस से आगे तुम ही बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बोलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ते राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान ते राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान मोहिनी रोप जो विश्णों जी ने भोले को देख लाया काम बेग फिर भोले जी को रूप देख चड़ाया काम बेग अब भोले जी से रोका ना जाए ब्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजनी बैथी जिसको गौत मिर शिकाश्णा कान में उसको डालो विंडू जाकर भोले आ काम बेग ये आपका यू विर्थ न जाएगा गात मिर शिकाश आप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाती है आवन कथा सुनाती है भाई भरत समान जिने शिरी राम बुलाती है हम कथा सुनाती है राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान तुम तो हो बड़ी बलवान भोले जी की अलख जो अंजना मा के कान पड़ी बैठी ध्यान लगाकर थी ओ सुन कर होई खड़ी बोली अंजना जो भी मुझे को बाहर लाया ना धंग करना है श्रापरशी का मैने है धाना केहने लगे भोले है देवी हमें लगे है प्यास पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खास अपने कान को इस छेदर के पास मिलाओ तुम्हें बिना दक्ष्णा किसी का पानी ना पीते हैं हाई कान में वो फिर अंजनीवा के भीद पढ़ाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान ते राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान बोली अंजनी है जोगी क्या है तुमने किया सची ही होगे अशाप आज जो रिशिगो तम ने दिया केहने लगे हैं अंजनी इसको न समझो तुम शाप ऐसे वैसी ना जोगी हम खुद हैं भोले ना होगा जो ये बालक वो बड़ वीर कहाएगा कौमार भी बंद तुम्हारा ना हो पाएगा राम भग इस लोग कहेंगी और नाम हन उमाम मत समझो जो शाप है तुम कोई तो है वरदान भोले नाथ फिर खेलाश पे लोत ही जाती है आमन कदा सुनाती है भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बुलाते हैं हम कदा सुनाती है ए राम भक्त हनमान तुम तो हो बड़ी बलवान पे राम भक्त हनमान तुम तो हो बड़ी बलवान पोवन के जरिये काल से होकर ये है गर्भ में आई इसलिए तो बजरंगी है पवन वत्र कहलाई किंतु गर्भ में पड़ गई इनको वानर की झाया इसलिए तो वानर जैसा रोप इनों ने पाया बच्पन से ही हुई है तो बड़े वीरवन वान भोले जीने जैसा का हाथा नाम रखा हनुमान देखके एक दिन आसमान में लटक रहा फनला उड़े कर पहुच गई बजरंगी ऐसा किया कमा समझ कर फल वो तो सूर को निगले ही जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जीनी शिर राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्त हनुआन तुम तो हो बड़ी बलवान ए राम भक्त हनुआन तुम तो हो बड़ी बलवान सुठे देव को जो निगला तो हो आघोर अंध का सारी स्रिष्टी में मच गई फिर तो बस हाहाकार सारी देवी देवतातों होने लगे व्याकुल हनुमत निगल गई सुरज को समझ के नीठा फर होकी कटित वो तो फिर हनुमान के पास है आए बाहर निकार सुरज देव को वो तो रही समझाए जिति बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रूध में भड़कर इंद्र देव ने बजर लिया है ठाप बजर पहार सिहनोमान मुर्षित हो जाती है आवन कथा सुनाती है भाई भरत समान जिनी शिर राम बुलाती है हम कथा सुनाती है ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी मलवान फिर तो पवन देवताई सुनकी जानने हार ये क्या किया इंद्र देव वो हुए क्रोध सेलार छोटी से एक बालक पे कर दिया है बजर पाहार मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और संसार इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना अक्रों सब हुए व्याकुल पवन ने लिया बेग को रों सास भी लेना सबका फिर तो हो गय था दुश्रवार ब्रम्हाजी फिर पवन देव से बोले हाथ पसार हनुमान की वजर देह ब्रम्हाजी बनाते हैं आवन कता सुनाते हैं भाई भरत समान जिनी शिरिराम बुलाते हैं हम कता सनाते हैं ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान पवन देवनी ब्रम्हाजी की विनती ली हैं बच्च देह का ब्रम्हाजी ने दिया उने वरदां सुर्य देव वाहनों मान की मुख से आए बाहर हुआ उचाला सब देवोंने बोली जय जय का खेलते खेलते फिर वो एक दिन जंगल आते हैं रिशी मुख के पोत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कोद फिर उन्हीं देख कर करने लगे हनूमा रिशी मुख से करे शिकारत फिर बचो ले आ रिशी मुख के शप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिनहीं शिरिराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं पे राम भक्त हनुआं तुम तो हो बड़ी बलवां पे राम भक्त हनुआं तुम तो हो बड़ी बलवां किश किंधा पर बत पर फिर तो हनुमान आएं वानर राज सुग्रीव निशिराम सिह मिलाएं राजा दशरत के घर जन में पुर्शोतम शिरीराम खुशी मनाई नगरी सारे हो रहे मंगलगाः भोले वाल रोप के दर्शन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम वानर बन जाओ और बनू मैं मदारे बाल रोप शिर राम छवी दोनों देखेंगे प्यारी बन के मदारे अयो ध्यामे खेल दिखाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जीनी शिर राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी मलवान ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी मलवान चर्चा छिडिया योध्या में एक आया जब मदारी बानर का वो खिल देखाए देखे नगरी सारी पुर्शोतम शिर राम खिल को देखना चाहते है राजा दशरत फिर उनको महलों में बुनाते है भोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खिल देखाया बोले राम ये वानर तो है मेरे मल को भाया वानर तो रख लोगा बोले राम ये ले कि खेल दिखा करके भोले कर गए है प्रस्था माने ना शिरी राम तो लेकिन रूठ ही जाती है आवन कथा सनाती है भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बुलाती है हम कथा सनाती है पे राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी मलवान राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी मलवान राजा दश्रतनी फिर तो है वानर कई मांगाई माने ना शिर राम वही वो वानर लेना चाही अपनी मंत्री को राजन ने खोजन को भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत कश गिन्धा वानर राज सुग्रीवन आकर उनको शीष जोकाया बुला लिया हनुमान उनकी संग मिया योध्य पठाया भाक्त और भगवान का तू ऐसा हो आमिलाई फिर बूले शिर राम हम ये लीला रहे दिखाओ अब तुम जाओ हनुमान वनवास को आते हैं पावन कदा सुनाते हैं भाई भरत समान जीने शिर राम बुलाते हैं हम कदा सुनाते हैं ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान चोदा वरश को शिरी राम जब आई हैं वनवास बलिवध करके सुग्रिव फिर उससे किया मित्रता सीता मा की खोज में निकली सबवानर सीना लंका जाने के लिए हनुमान को है चुना शिरी राम की आख्याली कर ऐसी भरी ओडारी सोजो जन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीया मात की पास में जाकर उनको की आनमन बाग उजाडा और अक्षे का कर दिया काम तामान सोने की लंका कुजला की राख बनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बोलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्त हनमान तुम तो हो बड़ी बलवान ते राम भक्त हनमान तुम तो हो बड़ी बलवान बना के से तो फिर कर दी हैं रंका नगरी चड़ाएं डटे रहे शिरी राम के संग में जब भी मसीबत आएं अपनी गदा से जाने कितने दानों मारें ये हैं शिरी राम के बोल रहे मुख से जयकारे हैं लखन लाल और मेघनात में योध हुआ भारी मेघनात ने जब लक्ष्मन को शक्ती थी मारें सोर्यो दैसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान श्राम प्रभू ने भाई बत लाएं राम प्रभू तुमें खुश हो करके गले लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें श्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ते राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान ते राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान लंका विजय कर लोट सभी जब अयो ध्याते हैं श्री राम ने सबको ही उपहार भिवाते हैं मोती की माला हिस्से में आपके आई हैं तोड मोतीयों की माला दातों तले चबाई लंका पती विवीशन ने फिर कह दी ऐसी बात तोड़ी मोती माला आखिर है वानर की जा इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखडाए हैं क्या हुदे में तेरे भी शिर राम समाए हैं भाड के सीना सी आराम का दर्स कराते हैं आवन कथा सुनाती हैं भाई भरत समान जिनी शिर राम बुलाते हैं हम कथा सुनाती हैं ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान वीरों के है वीर ये अपनी महावीर हनुमान राम भक्त है बड़ी निराले गुण और बल की खान शिरी राम की आख्या का सद पालन है करेते भूत प्रेत और दुरजन दुष्ट नाम से डरते ही बच रंग बली रखना हम पे गृपा की छाया जोती ने फिर सुमिर शारदा तेरा ही गुन गाया हनस राज रिलहन ने बनाया सोनो टिक चैनाई सुने का जो भी इस गाथा को होगी काम सफल फोज सुरेश संगल आखों भत शीष जुकाती है पावन कथा सुनाती है भाई भरत समान जिने शिरी राम बुलाती है हम कथा सुनाती है राम भक्त हनुमा तुम तो हो बड़ी मलवा